Hi guys, welcome to question bank craft. आज के वीडियो में हम हमारे laddu gopal जी को शिव रूप में तैयार करने के लिए जो शिव जी के जटाधारी बाल होते हैं वो बनाएंगे। ये बहुत ही यूनिक तरीके की एक wig हम बनाने वाले हैं जिसमें मैं गंगा नदी का भी एक बहुत ही प्यारा सा लुक क्रिएट करूंगी। तो इस वीडियो को तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने बुकरम का एक पीस लिया है और इसके ऊपर मैं एक सर्कल ड्रॉ कर रही हूँ और अब हम इस सर्कल को कट कर लेंगे। ये आपको अपने kanhaji के हिसाब से कैसे ड्रॉ करना है वो अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। अब यहाँ पे आपको इस पे इस तरीके से कट लगा देना है और उसके बाद जैसे नॉर्मली कोन होता है ना, उसी के तरीके से हम इसको फोल्ड करके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे ग्लू से। ये देखिए, तो ये जो कोन है ये आपके kanhaji के हेड के ऊपर परफेक्टली फिट आना चाहिए। कुछ इस हिसाब से आपको ये कोन तैयार करना है। मैंने भी अपने kanhaji के हिसाब से इसको रेडी कर लिया है। आपको भी ऐसे बनाना है कि ये आपके laddu gopal जी को एकदम परफेक्टली आ जाए एक कैप की तरह। टॉप से इसको मैंने कट किया था, इसका जो नुकीला पार्ट होता है ना वो वाला टॉप वाला, और एक बुकरम का दूसरा पीस मैंने इसके ऊपर लगा दिया। तो ये टॉप से फ्लैट हो गया है। अब वूल का पीस मैंने यहाँ पे कट किया है जिसको मैंने इतना एक्स्ट्रा रखा है और अब बाकी भी मैं कुछ वूल के पीसेस यहाँ पे कट कर रही हूँ। इसकी लेंथ आपको अपने wig के हिसाब से रखनी होगी, जो आगे आपको पता चलता जाएगा जैसे जैसे आप प्रोसेस को फॉलो करोगे। एंड ऑल्सो गाइज, यहाँ पे मैंने वूल का यूज़ किया है क्योंकि हमें शिव जी के जटाधारी बाल बनाने हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा मोटे मोटे आपको बनाने होंगे, जिसके लिए यहाँ पे हमने वूल का यूज़ किया है जो एकदम परफेक्ट रहेगा। तो ऐसे करके सेम लेंथ के मैंने काफ़ी सारे पीसेस ले लिए हैं जिन्हें कट करके मैंने इस तरीके का बंच बना लिया है। और अब इसको नीचे से एंड वाले पार्ट से मैच करते हुए लूप बनाएंगे। और ये जो हमने पीस लिया था अभी आपको जो मेजर करके दिखाया था, इसके अंदर से हम इस लूप को इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे। ये देखिए, मैं एक और बार दिखाती हूँ। ऊन के पीसेस को मैच किया, ये हमारा लूप बन गया। बैक साइड पे लेके जाएंगे और एंड वाले पार्ट को लूप में से हम इस तरीके से डालकर नीचे की तरफ खींच लेंगे। ऐसे ही ये पूरा प्रोसेस चलता जाएगा और आपको इसको कवर करना है अच्छे से। तो ये मैं क्लोजअप लेकर भी दिखा देती हूँ। गाइज, लास्ट ईयर मैंने आपको शिव जी का त्रिशूल, damru, सांप, चांद, ये सब कुछ बहुत अच्छे से बनाना सिखाया था एक अलग वीडियो में। वो भी kanhaji के शिव रूप की जो आप श्रृंगार करेंगे उसमें आपको बहुत यूजफुल रहेगा। तो उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप उसको भी ज़रूर चेकआउट करें। तो ये हमारा पीस तैयार है। अब नेक्स्ट यहाँ पे मैंने वाइट पेपर ले लिया है और ब्लैक एक्रेलिक पेंट लिया है, ब्रश ली है, जिससे हमें इसको कलर करना है, जो हमने कैप टाइप का रेडी किया था ना उसको। तो मैंने नीचे पेपर रखा है ताकि हमारा सरफेस पे पेंट न लगे। तो मैं इस तरीके से इसको पेंट करके इस पेपर के ऊपर रख के ड्राई होने के लिए छोड़ दूंगी और इसको मैं ऊपर से अंदर से हर तरफ से पेंट करूंगी ताकि जब हम वूल को लगाएं तो ये जो wig तैयार हो इसमें कहीं से भी बुकरम का वाइट वाला पार्ट विजिबल नहीं हो, ये पूरा का पूरा अच्छा खासा ब्लैक दिखे। अब इसको इस तरीके से आपको अटैच करना है किनारों पे लेते हुए, ये देखिए जैसे मैंने अभी आपको करके दिखाया है और ये कुछ इस तरीके का दिखाई दे रहा है गाइस। अब यहाँ पे इसके एकदम मिडल वाले पार्ट से हम कुछ ऊन के पीसेस को इस तरीके से उठा लेंगे। जो शिव जी के जटाधारी बाल होते हैं उनमें उनका जो जूड़ा होता है यानी कि जो बन होता है वो बनाने के लिए मैंने इन पीसेस को लिया है, जिसे ट्विस्ट करेंगे और जस्ट जो बन होता है उसकी शेप में ही मैं इसको यहाँ पे इस तरीके से ग्लू से स्टिक कर दूंगी। आप कोई भी ग्लू यूज़ कर सकते हो, फेविकॉल, फेविबॉन्ड, ग्लू गन, जो भी ग्लू आपको अच्छा लगे आप वो यूज़ करिए। यहाँ पे ये देखिए गाइस कितना सुंदर सा हमारा एक बन तैयार है। अब एक यहाँ पे सिजर से मैंने नीचे वाले वूल के पीसेस को थोड़ा प्रॉपर कर लिया है ताकि मुझे पता चल जाए कितना एक्सेस है और इसको हम कट कर देंगे इस तरीके से। और ये एक्सेस वूल को मैंने यहाँ पे हटा दिया है। अब इसके बाद ये मैंने वाइट और सिल्वर की टच में ग्लिटर शीट ली है जिसपे मैं चांद और गंगा नदी का लुक दिखाने के लिए ड्रॉ कर रही हूँ। तो पहले मैंने जो गंगा नदी का ये ड्रॉ किया था ना, ये थोड़ा छोटा लग रहा था मुझे और मुझे लगा कि इसे थोड़ा बड़ा मुझे बनाना चाहिए, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो बाद में मैंने इसको चेंज कर दिया, हालांकि पेस्टिंग का मेथड सेम ही रहेगा। तो ये देखिए ये वो गंगा नदी है, इसे मैंने थोड़ा सा बड़ा कर दिया था बाद में और ये आपको एकदम बन के बीचों बीच ही पेस्ट करना है। और ये देखिए गाइज यहाँ पे इस तरीके से ये हमने गंगा नदी का लुक दिखाने के लिए ग्लिटर शीट को लगाया है लंबा करके, रुद्राक्ष का लुक दिखाने के लिए बॉल चेन और ये मैंने चांद यहाँ पर लगा दिया है। ये wig आप kanhaji को पहनाकर उनका शिव रूप में बहुत ही सुंदर सा श्रृंगार कर सकते हैं। ड्रेसेस काफ़ी सारी मैंने चैनल पे बनानी सिखाई है शिवरात्रि की, लिंक सबके डिस्क्रिप्शन में होंगे। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा विद द नोटिफिकेशन बेल। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe, thank you for watching guys, bye.